हेलो गाइज वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल एंड आज का जो हमारा वीडियो को टॉपिक रहेगा वो रहेगा लोकल सेल्फ कवर्मेंट का ग्राम पंचायत एंड उससे रिलेटिड हर एक टॉपिक को हम इस वीडियो में कवर करेंगे जैसे कि ग्राम पंचायत के कॉंपो कुछ होगा इस वीडियो में अगर एक वीडियो में कम्प्लेट नहीं होगा तो आइल अप्लोड पार्ट सेकेंड अलसो एंड वीडियो को शुरू करते हैं अगर आप हमारे चैनल को पहली बात देख रहे हैं तो मेक शूर यू लाइक तर वीडियो एंड सब्सक्राइब अब शुरू करते हैं तो सबसे पहले ग्राम पंचायत क्या होता है ग्राम पंचायत एक इलेक्टेड बोडी होती है वीलेज की बाई ग्राम जो ग्राम सब्सक्राइब के मेंबर्स होते हैं उनके द्वारा इलेक्ट की गई एक बोडी होती है यहां पे होता क्या है बेसीकल हैं वो सभी ग्राम सभव में आएंगे और यही लोग वोट के द्वारा अपने सरपंच को परधान को चुनते हैं या अपने पंचीज को चुनते हैं जो मिलकर एक ग्राम सभव बनाते हैं अब हम इसका कॉम्पोजीशन देखते हैं या और हाँ एक और बात चहां की पॉपु 200 से नीचे होगी तो वो दूसरे विलेज के साथ मिलके अपनी ग्राम पंचायद बनाएगा अब हम शुरू करते हैं इसका कॉम्पोजीशन कॉम्पोजीशन में एक सरपंच होता है और पंच होते हैं यह अकॉर्डिंग टू वार्ड होते हैं वार्ड जैसे की एक विलेज ह एंड यहां पर ऐसे एरिया के अकॉर्डिंग वार्ड बनाए गए होते हैं यह पांच छे साथ आठेन की 6 से 20 टक हो सकते हैं एस पर हमारा जो हर्याना का पंजायती राज अक्ट है उसके अनुसार 6 से 20 हो सकते हैं यह हर्याना के अंदर पंजाब में भी कुछ ऐसी ही ये हर एक स्टेट के अलग-अलग होते हैं बट इन केस अगर वार्ड नहीं बन रहे हैं जादा मतलब 6 से कम बन रहे हैं तो स्टेट गवर्मेंट की पर्मिशन के साथ कम वार्ड भी बना सकते हैं इसमें सरपंच होता है पंच होता है और पंच 6 से 20 कितने भी हो सकते हैं मैंने बताया आपको ये पॉपलेशन के अपना एक पंच होता है और हर एक वार्ड का अपना एक पंच होता है और पूरे गाउं में एक सरपंच होता है तो यही इसका composition है अब हम अगला topic देखते हैं इसका एंड उसके बाद आता है हमारा tenure tenure जो रहेगा वो रहेगा 5 year यह कब से शुरू होगा start from the first meeting जैसे ही first meeting होगी ग्राम पंचायत की उसके बाद से यह time period शुरू हो जाएगा and in case अगर जो ग्राम पंचायत suppose करो धाई साल के बाद वो dissolve हो जाती है by appropriate authority then जो धाई साल बचे हैं जो next ग्राम पंचायत बनेगी वो सिर्फ अगले धाई साल के लिए बनेगी यह निकि जो total time period होगा वो 5 year ही रहेगा and इसके बाद जो अगर for example अगर 6 महीं नहीं बचे हैं and जो ग्राम पंचायत उसको dissolve कर दिया गया है तो जो अगला election होगा वो होगा अगले 5 साल के लिए ही बनेगी वो ग्राम पंचायत and यहाँ पे जो presiding officer की से बोलते हैं presiding officer जो पंजाब, हर्यान, जमू, कश्मीर, एक्सन जो states होते हैं वहाँ पे बोल जाता है सर्पंच को and हिमाजल परदेश, यूपी यानि कि उतरपरदेश में जो है जो हमारा head होता है उसे बोल जाता है परधान, directly elected होता है यह member of Gram Sabha and along with the punches, इन सब के द्वारा directly elect करते हैं हम अपने सर्पंच को and हम इसका meeting देखते हैं meeting जो है परदान या सर्पंच absent होता है किसी भी meeting के अंदर तो किसी ना किसी एक पंच को क्या किया दे जाता है सिर्फ उस meeting के लिए सर्पंच की जगे पे उसे act करना होता है और सिर्फ वो उसी meeting के लिए होता है सर्पंच की तरफ से जो भी जवाब है वो आना चाहिए उसके बाद majority of the punch जो है वो present होने चाहिए एक meeting के अंदर तभी वो meeting valid मानी जाएगी अनकि ऐसा ना हो कि like अगर six punch है तो उसमें एक सर्पंच और दो ही पंच आएगी तो वो meeting नहीं मानी जाएगी उसके अंदर at least four punch and one सर्पंच होना चाहिए अगर वो देना चाहिए तो वो किसे दे सकता है वो deputy director को अपना resignation दे सकता है and in case of removal removal में क्या है कि जो सर्पंच है अगर उसको remove करना चाहते है पहली बात उसे दो साल के अंदर-अंदर remove नहीं कर सकते हैं and number second पर अगर उससे remove करना चाहते हैं तो एक meeting भी ठाए जाएगी जहाँ पर block development and penchayat officer जो BDPO उस meeting को head करेगा या कोई भी person head करेगा जिसको उसने authorize किया है अपने बिहाफ पर and वहाँ पर पर नमपनचायत होगी वहाँ परी and उसमें से जो majority एक no confidence motion पास किया जाएगा and उसके बाद ही उसको remove किया जा सकता है सरपंच को उसकी पॉस्ट से and उसके बाद functions of सरपंच देखेंगे हम यहाँ पर functions of सरपंच में है number one पर है convey the meeting and presided यानि कि वो meeting कराएगा and उसको head भी करेगा number second पर है responsible to keep record यानि कि जितना भी gram सबह का sorry gram पंचायत ग्राम सबह कर record होगा वो सब पंचायत मतलब सरपंच रखेगा financial and executive administrative work यानि कि अगर किसी भी funds की जरूरत है या executive जितने भी administrative work होंगे यानि कि जैसे जो जो भी हमारे पंचायत system के अंदर आता है वो सब के सब सरपंच द्वारा संभाले जाएंगे उसके बाद supervision the functioning of the staff of gram पंचायत यानि कि जितना भी gram पंचायत का staff होगा उस सब को supervise करने के जिम्मेवारे भी सरपंच की होगी number fifth पे है all other functions which he is called upon to perform by special resolution or by state government यानि कि इसके अलावा जो भी special resolution से उसको बोला जाएगा सरपंच को या state government उसको बोलेगे कि आपको यह यह functions परफोर्म करने हैं वो भी functions जो है वो सरपंच के द्वारा परफोर्म किये जाएंगे इसके बाद जो हमारा topic है वो है qualification and disqualification of members of पंचायतर सबसे पहले हम देखते हैं qualification the person should be the citizen of India वो citizen होना चाहिए इंडिया का and उसका नाम जो है वो रिजिस्टर्ड होना चाहिए वोटर लिस्ट के अंदर उस village की वो हाँ एक वो specific उसी village का होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप A village से election लड़ रहे हैं and आप residence हो B village के तो जहां से आप election लड़ रहे हो वहीं इसके आप residence भी होने चाहिए and he or she should be at least 21 years of age and उन्होंने अपने 21 साल की जो age है वो complete कर लेनी चाहिए and he or she not be holding any government post वो किसी भी government post पे ना हो and अगला point है he or she not be culprit यानि कि तो वो culprit नहीं होना चाहिए दूसरा किसी भी court competent court ने उसे डी बार ना किया हो कि वो किसी भी election में part ना ले सके अगर कोई भी culprit होगा जिसे कोई भी सजा हुई होगी तो वो election में part नहीं ले सकता इसके बाद है number 6 पे he or she should be not a member of either house of the parliament and the state legislature ना तो parliament यानि कि कोई और government पोस्ट हो नहीं नहीं चीए उसके पास उसके बाद हम देखते हैं इसके disqualifications अगर हम disqualifications की बात करें तो इसके अंदर मैं अलग से एक slide डाल दूँग उसकी but disqualification में होता कि disqualification में ये उल्टा होता like अगर उसने वो unsound mind हो and उसने अपनी age complete नहीं कियो वो citizen ना हो इंडिया का या अगर in case अगर जो election है वो reservation के अंदर है और वो reservation category से belong नहीं करता हो and उसका नाम ही ना हो electoral list में या voter की list में उसका नाम ना हो और कोई government post पे हो वो and वहां से वो resign भी ना करे तो यह सब इसकी disqualification होगे मैं एक अलग से एक slide डाल दूँगी बीच में जिससे आप उसको note कर सकते हो and अब next topic देखते हैं हमारा next topic होगा हमारा इसका reservation तो अब हम शुरू करते हैं reservation of seats for women यानि कि आपको पता है जो हर्याना पंचायती राज एक था तो के अंदर तीन reservations है women's key, SC key and BC यानि backward class के और scheduled cast की अब हम देखते है women को जो है at least one third of the seat reserved for the SC women यानि कि one third जो seats है वो reserved कर दी गई है scheduled cast की women के लिए and one third of total seat reserved for the scheduled cast women and punch की post के लिए भी one third जो seats है वो सिर्फ और सिर्फ शेडूल कास्ट की women's के लिए जो है वो यहाँ पे reserved कर दी गई है and total number जो है 50% जो है 50% के अंदर जो है वो ये one third हिस्सा भी आएगा जो हमने scheduled cast के लिए रखा है and सभी women's के लिए आजाएगा scheduled cast भी general भी and BCB इसके अंदर सब आएंगे and वो अलग-अलग आता है in rotation आता है वो की अब की बार जो है election वो जनरल की women's से होंगे या scheduled cast से होंगे या BC से होंगे जो BC में आएंगे तो उससे निचे scheduled cast and BC दोनों जा सकते and अगर general में आएंगे तो कोई भी women participate कर सकती है उसके बाद आगे चलते हैं reservation of for BC and SC reservation of the SC and the मतलब कि basically मैं आपको simple समझा देती हूँ फंडग आइसका जो BC और SC के election है वो decide किये जाएंगे जितनी उस जिस्ची की population होगी and जिस भी village में वहाँ की जादा population होगी उसके according rotation में आएंगी seats और ऐसा नहीं होगा कि कहीं पे SC की जो seats है वो ज़ादा है तो या कम है तो वहें पे SC की ही आएगी हमेशा वो rotation में आती है वो decide की जाती है कि अब की बार कौन-कौन से गाउं में population के according SC की या BC की seats आएंगी इसके बाद हम अपने अगले topic पर चलते हैं and अगर आपको इसमें कोई भी दिक्कत हो तो आप comment कर सकते हैं मुझे and मैं आपको doubt solve कर दूँगी इसके बाद है power of gram पंचायत या इसके functions जो सबसे ज़ादा important topic है इसका and एक separate question बने का इसके उपर 15 marks का ये सभी के मैं वीडियो बनाऊंगी यानि की gram सभा की gram पंचायत की and उसके बाद municipal corporation की municipalities की जितने भी हमारे इसले बस में है सब के उपर वीडियो मैं बनाऊंगी separate से अब हम शुरू करते हैं बट ये general ये same ही होते हैं आप देखना जब मैं वीडियो तो ये same ही होते हैं इसमें बहुत ज़ादा points है तो मैं उनको brief में दे दूँगे आपको brief में explain कर दूँगी and बाकी की मैं slide डाल दूँगी अगर आपको उनको note करना होगा तो आप slide से note कर सकते हैं शुरू करती हूँ सबसे पहले है general functions में आएगा annual report for development annual report बनाएंगे वो development के लिए annual budget की report भी यही बनाएंगे and relief measure अगर कोई भी natural calamities आ जाती है तो उसके लिए relief measure जैसे की करोना अभी अभी गया है तो उसके लिए पंचायत जो है वो अपने उसमें जो भी budget लगता है या जो भी करना होता है वो सब कुछ ग्राम पंचायत की जिम्मेवारी होती है remove illegal encroachment from public property यानि कि अगर किसी ने भी illegal कबजा किया होता है उसको remove करना भी पंचायत का ही काम होता है और उसके बाद arrange voluntary labor and donation of food for collecting public activities यानि कि अगर कोई भी public activities होने वाली है कि हमारी जिम्मेवारी होती है उसके बाद collect tata about the village जैसे कि आपने देखा होगा कि गाउं में कितने पढ़े लिखे लोग है कितने 18 साल से उपर हैं कितने नीचे हैं कितने बच्चे हैं कितने लोग job हैं कितने खेती करते हैं farmers हैं उन सबकी जो record है वो gram panchayat को रखना होता है हमारा एंड उसके बाद implement ruler development scheme ये भी panchayat ही implement करती है जो ruler development schemes होती है उसके बाद promote feeling यान कि unity और goodwill की feeling को promote करना लोगों के बिच में ताकी भाही चारा बना रहे ये भी panchayat की जिमारी यान कैसे functions कराया जाए number second भी construction repair and to look after the public property इसके अंदर construction की बाद है repairing कराने जितनी भी public property जैसे की cleanliness of public places public places पे cleanliness का ध्यान रखना उसके बाद है well drainage, water pumps, storage tanks, ponds, garage bags etc इनकी cleanliness, इनकी construction और फिर से repair कराना उसके बाद construct करना, repair करना, burial grounds को उसके बाद lightning करना properly गाओं में उसके बाद है built and look after the ins यान की survive बनाना यान की अगर लोग बाहर से आए तो वो वहाँ पे रह सके उसके बाद ponds बनाना, animals के लिए और shed बनाना, karts, cycle या रिक्षा खड़े करने के लिए उसके बाद build करना, public parks, stadium और recreation parks, organize करना, sports, competitions को libraries बनाना, reading rooms बनाना उसके बाद जो है वो मतलब की नए roads बनाना, food parts बनाना और पुराने roads की देखबाल करना pollution को control रखना, public toilets बनाना to promote family welfare and population control यानि की लोगों को इसके बारे में सूचना देना कि आपको ऐसे से family plan करनी है या population को control करने से related programs इसके बाद मैं आपको brief में बता देती हूँ अलग से slide इनकी में डाल दूँगी नमबर थर्ड पे है development of agriculture animal husbandry यानि की agriculture से related और पश्यों से related फिर उसके बाद dairy product, fishery अगर ऐसा कुछ भी है गाउं में या इसको बनाना अगर लोग चाहते हैं भी यह हो और इससे related जितने भी काम है वो सब कुछ करना भी है हमारी पंचायत की जिम्मेवारी है उसके बाद development देखना forestry की जैसे गाउं में होता है अपना एक अलग सी जगह है बहुत सारे गाउं में होती है उसकी देख बाल करना and development of villages and cottage industry अगर गाउं में कोई छोटी मोटी industry है तो उसको चलाना and उसकी प्रोग्रेस देखना उसकी development करने में help करना उसके बाद village housing development electrification and electric supply गाउं में जितने भी सुविदाओं के जरूरत है electricity की अगर जो गरीब लोगन के पास घर नहीं है तो उनको घर दिलवाना and उनके गर में बिजली या पानी की जो भी समस्य है उसको हल करना program related to removal of poverty यानि गरीबी को मिटाने में भी मदद करना लोगों की उनको काम दिलवाना and उसके बाद है spread of education and cultural activities उसके बाद है fairs and festivals वगरा कराना ये भी हमारे village पंचायत की ही जिम्मेवारी है उसके बाद है public health and family welfare related programs चलाना and उसके बादे में भी लोगों को जानकारी देना उसके बाद development of women and children यानि जो pregnant women है या वैसे भी women's की development and children की education वगरा सब कुछ देखना जो है और उससे related data collect करना भी हमारी पंचायत की जिम्मेवारी है social welfare service करना public distribution system यानि कि जो सामान गाओं में distribute किया जाता है या अनाज distribute किया जाता है उसको अच्छे से चलाना उसकी भी record maintain करके रखना and लोगों को उसके बारे में जानकारी देना removal of illegal occupation कोई भी illegal occupation जो गाओं में चल रहा है उसको बंद कराना and power to issue general order अगर कोई भी general order जो है उसकी जरूरत है गाओं में issue करने की like कोई बठा खुला हुआ है या कोई भी ठेका खुला हुआ है शराब का जहां से शराब मिलती है और गाओं वाले चाहते हैं वो इतने area में ना हो गाओं से थोड़ा दूर हो तो अगर मतलब government की permission के साथ government को request करके उसको वहाँ से हटवा सकते हैं उसके बाद है report about the mis behavior of the subordinate staff यानि कि अगर कोई भी ऐसा staff है जो गाओं में लगा हुआ है और उसका mis behavior हुआ है किसी के साथ भी है वो अपना काम अच्छे से नहीं कर रहा है तो उसकी report देना gram पंचायत करें आगे gram पंचायत उसकी report करती है और उसको हटा दिया जाता है उसको replace कर दिया जाता है उसके बाद इसको कुछ judicial power भी दी कि जैसे कि 200 rupees का या उससे double fine जो है वो हमारी gram पंचायत लगा सकती है और अगर in case of property जो 500 rupees की property है या उससे नीचे की जो property है उससे related matter जो है वो हमारी gram पंचायत देख सकती है और इसको financial powers भी दी गई है कुछ जो अपने यहां की यानि की budget collect करना अपने गाउं में से या उससे related जो finance जो भी problem है उसको clear करना थेंक्यू थेंक्यू फो वाचिंग तिल एंड अगर आपको वीडियो पसांद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जिसको भी इसकी ज़रूरत उसको शेर करें बापाई